हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel S smart classes में। उत्तर प्रदेश में देखिए एक बड़ी भर्ती देखने को मिल रही है। उत्तर प्रदेश पुलिस भर्ती विज्ञापन इसका आज जारी हो गया है। बिहार की तरह देखिए यूपी वाले भी स्टार्ट कर रहे हैं भर्ती का करना। बात करें शिक्षक बहाली की तो देखिए उसका भी जो आयोग का गठन है वो भी हो रहा है। देखिए आगे वो भी देखने को मिलेगी। तो यहाँ पर हम बात करेंगे पुलिस भर्ती की। तो देखिए साठ हज़ार दो दो सौ चवालीस पदों पर ये भर्ती होनी है। अगर आप दसवीं बारहवीं पास हैं तो इसके लिए आप एलिजिबल हैं, इसका फॉर्म भर सकते हैं। संपूर्ण जानकारी इस वीडियो में आपको मिलने वाली है। सबसे बड़ी भर्ती है देखिए साठ हज़ार दो सौ चवालीस पदों पर। बहुत ही अच्छा मौका है सभी के लिए। आवेदन तिथि कब से स्टार्ट होंगे आवेदन, भर्ती प्रक्रिया क्या होगी, पाठ्यक्रम क्या होगा, परीक्षा तिथि कब तक आपका एग्जाम होगा, साथ ही में निगेटिव मार्किंग होगी कि नहीं, ये सारी जानकारी इस वीडियो में आपको मिलने वाली है। चैनल पर पहली बार आए हो तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए ताकि ऐसी अपडेट आपको आगे भी मिलती रहे। ये देखिए उत्तर प्रदेश पुलिस भर्ती का पूरा विज्ञापन आ चुका है, सारी जानकारी इसमें दी हुई है, पूरा 26 पेज का है। इसका पीडीएफ भी मैं अपने व्हाट्सएप टेलीग्राम ग्रुप में शेयर कर दूंगी, वहां से आप लोग इसको चेक कर सकते हैं। सारी इंपॉर्टेंट चीज़ें मैं आपको यहीं पर बताए दे रही हूँ। तो देखिए उत्तर प्रदेश पुलिस भर्ती यह विज्ञापन एवं अन्य सुसंगत सूचनाएं बोर्ड की वेबसाइट, तो देखिए ये ऑफिशियल वेबसाइट है, पर उपलब्ध रहेंगी, कृपया समय सारणी देखें। तो वहाँ से भी देखिए सारी चीज़ें आप चेक कर सकते हैं। यहाँ पर देखिए साठ हज़ार दो सौ चवालीस पद हैं, अनारक्षित के लिए चौबीस हज़ार एक सौ दो, ई डब्ल्यू एस के लिए छः हज़ार चौबीस, अन्य पिछड़ा वर्ग के लिए सोलह हज़ार दो सौ चौंसठ, अनुसूचित जाति के लिए बारह हज़ार छः सौ पचास, अनुसूचित जनजाति के लिए बारह सौ चार। बहुत ज़्यादा पदों में देखिए भर्ती होने वाली है, सभी के लिए मौका है। दसवीं बारहवीं आप पास हैं तो आपके लिए बहुत ही अच्छा मौका है। स्त्री पुरुष सभी को यहाँ पर देखिए आरक्षी नागरिक पुलिस के पद पर भर्ती हेतु पुरुष में महिला अभ्यर्थी पात्र होंगे। परीक्षा के पूर्व किसी भी समय रिक्तियों की संख्या परिवर्तित की जा सकती है। भर्ती किसी भी समय या भर्ती के किसी भी स्तर पर बिना कोई कारण बताए निरस्त किया जा सकता है। ऑनलाइन आवेदन स्टार्ट होने की देखिए बात की जाए तो ऑनलाइन आवेदन और शुल्क जमा करना आपका प्रारंभ हो जाएगा सत्ताईस बारह, मतलब सत्ताईस दिसंबर से। आज है आपकी तेईस दिसंबर, तीन चार दिन में स्टार्ट हो जाएगा। ऑनलाइन आवेदन जमा करने की अंतिम तिथि होगी देखिए सोलह एक दो हज़ार चौबीस। शुल्क समायोजन एवं आवेदन में संशोधन की अंतिम तिथि होगी अठारह एक दो हज़ार चौबीस, मतलब सोलह जनवरी तक आप ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं और अठारह तक संशोधन कर सकते हैं। बहुत ही अच्छा मौका है। देखिए आवेदन शुल्क यहाँ पर कितनी है, तो इस भर्ती प्रक्रिया के लिए आवेदन शुल्क है जो चार सौ रुपये निर्धारित किया गया है। अर्हताओं की बात करें तो राष्ट्रीयता देखिए भारत का नागरिक हो, मतलब भारत में कहीं का भी नागरिक हो तो वो इस फॉर्म को भर सकता है। साथ ही में और भी देखिए शैक्षिक अर्हता की बात करें तो भारत में विधि द्वारा स्थापित बोर्ड द्वारा दसवीं या बारहवीं कक्षा उत्तीर्ण या सरकार द्वारा मान्यता प्राप्त उसके समकक्ष अर्हता होनी चाहिए। तो देखिए आप दसवीं उत्तीर्ण हैं, बारहवीं उत्तीर्ण हैं या इसके समकक्ष भी आप कुछ किए हुए हैं तो आप इसके लिए एलिजिबल होंगे। साथ ही में देखिए यहाँ पर एक पॉइंट ये है कि यहाँ पर अपीयरिंग वालों को कोई मौका नहीं दिया जाएगा। जैसे बिहार में फेज फर्स्ट में हुआ था कि वहाँ पर अपीयरिंग वालों को मौका दिया गया था, बाकी देखिए कोई भी वैकेंसी आती है अपीयरिंग को कोई मौका नहीं दिया जाता, तो यहाँ पर भी अपीयरिंग को कोई मौका नहीं दिया जाएगा। आपके पास जो प्रमाण पत्र, मतलब जो भी आपकी दसवीं बारहवीं जो भी है उसका प्रमाण पत्र आपके पास उपलब्ध होना चाहिए। नेक्स्ट देखिए पॉइंट है, आवेदन पत्र में प्रदर्शित शैक्षिक अर्हता की यथार्थता, शुद्धता एवं समकक्षता को सिद्ध करने के लिए अभिलेखी साक्ष्य प्रस्तुत करने का दायित्व अभ्यर्थी का होगा। मतलब जब आप आवेदन करेंगे उसमें जो भी आपकी शैक्षिक योग्यता डालेंगे उसका आपको प्रमाण और अभिलेखी साक्ष्य प्रस्तुत करना होगा, आपका दायित्व होगा। वहाँ पर आप कोई फर्जीवाड़ा नहीं करेंगे। आयु की बात की जाए देखिए तो पुरुष अभ्यर्थियों के लिए दिनांक एक सात दो हज़ार तेईस से अठारह वर्ष की आयु प्राप्त कर ली हो और बाईस वर्ष की आयु प्राप्त ना की हो, मतलब अठारह से बाईस। मतलब देखिए ये हुआ कि 18 वर्ष से तो आप ज़्यादा हों, लेकिन 22 वर्ष एक सात दो हज़ार तेईस से 22 वर्ष पूरे ना हो, 22 वर्ष से कम ही हों। नेक्स्ट देखिए महिला अभ्यर्थियों की बात की जाए तो एक सात दो हज़ार तेईस से 18 वर्ष, मतलब निम्नतम आयु वही है। और अधिकतम की बात की जाए तो देखिए और 25 वर्ष की आयु प्राप्त ना की हो, मतलब एक सात दो हज़ार तेईस से 25 वर्ष से आप कम ही हों, ज़्यादा नहीं होने चाहिए। अभ्यर्थी का जन्म दो जुलाई उन्नीस सौ अंठानवे से पूर्व तथा एक जुलाई दो हज़ार पाँच के बाद नहीं होना चाहिए। तो यहाँ पर देखिए जिनकी भी डेट ऑफ बर्थ दो जुलाई उन्नीस सौ अट्ठानवे से पहले है वो इसको अप्लाई नहीं कर सकते हैं। नेक्स्ट बात करें देखिए शारीरिक स्वास्थ्यता की, तो कोई भी शारीरिक दोष ना होना चाहिए, शारीरिक दोष से मुक्त होना चाहिए, तभी आप इसके लिए एलिजिबल होंगे। विकलांग व्यक्तियों की देखिए बात की जाए तो विकलांग व्यक्ति जो होंगे पुलिस सेवाओं के लिए अर्ह नहीं होंगे, वो इसके लिए एलिजिबल नहीं होंगे। भर्ती की प्रक्रिया देखिए, यह चयन उत्तर प्रदेश पुलिस आरक्षी तथा मुख्य आरक्षी सेवा नियमावली 2015 यथा संशोधित उत्तर प्रदेश पुलिस आरक्षी तथा मुख्य आरक्षी सेवा प्रथम संशोधन नियमावली 2017 के अधीन किया जाएगा। यह नियमावली बोर्ड की वेबसाइट पर अभ्यर्थियों के अवलोकन हेतु उपलब्ध है। ये देखिए नियमावली आपको देखनी है तो बोर्ड की वेबसाइट पर उपलब्ध है, वहाँ से देख सकते हैं। लिखित परीक्षा होगी देखिए यहाँ पर तीन सौ अंकों की परीक्षा होगी, डेढ़ सौ क्वेश्चन होंगे आपके, प्रत्येक क्वेश्चन दो अंक का होगा। माइनस मार्किंग की बात की जाए तो देखिए माइनस मार्किंग भी आपकी यहाँ पर होने वाली है, जीरो पॉइंट फाइव मतलब वन बाई फोर आपकी माइनस मार्किंग यहाँ पर रहने वाली है। तीन सौ नंबर होंगे मतलब डेढ़ सौ क्वेश्चन और तीन सौ अंक के होंगे। टाइम की बात करें तो देखिए दो घंटे का आपका, आपको यहाँ पर समय मिलेगा, दो घंटे में आपको डेढ़ सौ क्वेश्चन करने होंगे। अब कौन-कौन से सब्जेक्ट आएंगे ये मैं आपको बता दूं तो देखिए पहला जो होगा चार विषय होंगे। पहला आपका सामान्य ज्ञान होगा, दूसरा सामान्य हिंदी पूछी जाएगी आपसे, संख्यात्मक एवं मानसिक योग्यता तथा मानसिक अभिरुचि, बुद्धि लब्धि एवं तार्किक क्षमता वाले क्वेश्चन पूछे जाएंगे। तो आपका मैथ, रीजनिंग, यही सारी चीज़ें पूछी जाएंगी, सामान्य ज्ञान और सामान्य हिंदी इसमें आने वाला है। बाकी देखिए सारी चीज़ें यहाँ पर लिखी हुई हैं। 150 प्रश्न, 0.5 ऋणात्मक अंक, दो घंटे का समय, वस्तुनिष्ठ प्रकार का पेपर होगा। और हाँ, सी बी टी मोड में यहाँ पर आपका एग्ज़ाम नहीं होने वाला है, एग्ज़ाम जो आपका होगा ऑफलाइन में ही होगा, लिखित परीक्षा होगी। अब देखिए जहाँ पर ऑफलाइन पेपर होता है वहाँ एग्जाम केवल एक ही पारी में होता है, वहाँ पर नॉर्मलाइजेशन वाला कोई सिस्टम नहीं रहता। जहाँ पर सीबीटी मोड में होता है वहाँ नॉर्मलाइजेशन वाला सिस्टम रहता है। तो एग्जाम यहाँ पर आपका ऑफलाइन ही होगा, कोई भी नॉर्मलाइजेशन वाली क्रिया यहाँ पर नहीं होने वाली है। नेक्स्ट देखिए यहाँ पर देखिए चीज़ दी हुई है कि अभ्यर्थियों की संख्या के अनुसार मतलब अगर अभ्यर्थी ज़्यादा होंगे तो जो एग्ज़ाम होगा एकल पाली में मतलब ज़्यादा होंगे तो कई पालियों में कराया जाएगा, कई दिन में होगा, लेकिन अगर अभ्यर्थी कम होंगे तो एकल पाली में ही कराई जाएगी। अगर एकल पाली में होगी तो वहाँ पर देखिए नॉर्मलाइजेशन नहीं होगा, अगर ज़्यादा अभ्यर्थियों की संख्या होगी तो वहाँ पर नॉर्मलाइजेशन लागू होगा। सारी चीज़ें देखिए यहाँ पर क्लियर की गई हैं। नेक्स्ट देखिए, लिखित परीक्षा के उपरांत बोर्ड द्वारा उत्तर कुंजी प्रकाशित की जाएगी तथा प्रश्नों एवं उत्तरों के विकल्प में अभ्यर्थियों से आपत्ति, आपत्तियाँ आमंत्रित की जाएँगी। मतलब अगर आपको किसी क्वेश्चन में, किसी क्वेश्चन के उत्तर में कन्फ्यूज़न है कि नहीं, ये गलत है तो आपको वहाँ पर आपत्तियाँ ऑनलाइन प्रस्तुत करने का मौका दिया जाएगा। साथ ही में देखिए, आप ज़बरदस्ती आपत्ति नहीं दर्ज कर सकते, उसका साक्ष्य भी आपके पास होना चाहिए। शारीरिक मानसिक परीक्षण की बात की जाए तो देखिए पुलिस वाली जो भर्तियाँ होती हैं उसमें कुछ हाइट भी होनी चाहिए। तो यहाँ पर देखिए सामान्य अन्य अन्य पिछड़े वर्गों, अनुसूचित जातियों के पुरुष अभ्यर्थियों के लिए न्यूनतम ऊंचाई एक सौ अड़सठ सेंटीमीटर होनी चाहिए। साथ ही में देखिए अनुसूचित जाति के पुरुष अभ्यर्थियों के लिए न्यूनतम ऊंचाई 160 सेंटीमीटर होनी चाहिए। तो सामान्य के लिए एक सौ अड़सठ और अनुसूचित जाति के लिए 160। सीना की बात की जाए तो सामान्य अन्य पिछड़े वर्गों और अनुसूचित जातियों के अभ्यर्थियों के लिए न्यूनतम सीने की माप उन्यासी सेंटीमीटर बिना फुलाने पर और कम से कम चौरासी सेंटीमीटर फुलाने पर और अनुसूचित जातियों, जनजातियों अभ्यर्थियों के लिए सतहत्तर सेंटीमीटर बिना फुलाने पर और कम से कम फुलाने पर बयालीस, बयासी सेंटीमीटर यहाँ पर होनी चाहिए। महिलाओं की बात की जाए तो देखिए महिलाओं की जो लंबाई है वो एक सौ बावन सेंटीमीटर होनी चाहिए, जो सामान्य और पिछड़े वर्ग की हैं। अनुसूचित जनजाति की जो है उनके लिए एक सौ सैंतालीस सेंटीमीटर यहाँ पर निर्धारित की गई है। महिलाओं के लिए देखिए सीने की नहीं वजन की बात होती है तो महिला अभ्यर्थी के लिए न्यूनतम चालीस किलोग्राम उनका वजन होना चाहिए। यहाँ से देखिए सारी चीज़ें आपकी क्लियर हो गई होंगी। बहुत ही अच्छी वैकेंसी है, सभी लोग अप्लाई करिएगा। दसवीं बारहवीं पास तो सभी होते ही हैं ज़्यादातर, जो भी आगे की जिनकी डिग्री होती है। इसका पीडीएफ भी जो है मैं आपको शेयर कर दूंगी व्हाट्सअप टेलीग्राम ग्रुप में, वहाँ से आप लोग इसको चेक कर सकते हैं। जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, साथ ही में जो भी चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए ताकि ऐसी जानकारी आपको आगे भी मिलती रहे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.